कासगंज जनपद में सड़क मरम्मत के लिए समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय प्रवक्ता अब्दुल हफीज गांधी के नेतृत्व में सपा कार्यकर्ताओं ने एक अनोखा प्रदर्शन किया। प्रदर्शन के दौरान समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय प्रवक्ता अब्दुल हफीज गांधी ने भैंस के आगे बीन बजाकर सरकार का ध्यान आकर्षित करने की कोशिश की और टूटी हुई सड़क की मरम्मत कराए जाने की मांग की। दरअसल कासगंज जनपद के तहसील पटियाली क्षेत्र में भरगैन से दरियावगंज जाने वाली पाँच किलोमीटर की सड़क काफ़ी बदहाल है, जिसको लेकर सपा कार्यकर्ताओं ने प्रदर्शन किया। समाजवादी पार्टी के कार्यकर्ताओं का ये धरना प्रदर्शन अनोखा था। अनोखा इसलिए क्योंकि समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय प्रवक्ता अब्दुल हफीज गांधी ने सरकार का ध्यान खराब पड़ी हुई सड़क की तरफ़ आकर्षित करने के लिए एक अजीबो गरीब तरीका अपनाकर भैंस के आगे बीन बजाकर ये दिखाने की कोशिश की कि सरकार इस सड़क की तरफ़ कोई ध्यान नहीं दे रही। वहीं भैंस के ऊपर सपा कार्यकर्ताओं ने पीडब्ल्यूडी विभाग का एक पोस्टर भी लगा दिया, जिससे ये दिखाने की कोशिश की गई थी कि भैंस के रूप में पीडब्ल्यूडी विभाग है और जनता उसके आगे बीन बजा रही है। जनता की तरफ़ भी एक पोस्टर था जिस पर जनता लिखा हुआ था। इससे ये दिखाने की कोशिश की गई कि जनता बार बार अपनी बात का कह रही है, लेकिन पीडब्ल्यूडी विभाग के कानों पर जू तक नहीं रेंग रही। एक पुरानी कहावत, भैंस के आगे बीन बजाने को आज प्रदर्शनकारियों ने चरितार्थ किया और सरकार को संदेश देने की कोशिश की कि सरकार के विभाग कान और आँख मूंद कर बैठे हैं, जिन पर जनता की मांगों का कोई असर नहीं पड़ता है। राष्ट्रीय प्रवक्ता अब्दुल हफीज गांधी ने कहा कि उत्तर प्रदेश सरकार गड्ढा मुक्त अभियान चला रही। यह अभियान 15 नवंबर 2022 तक चलेगा। सरकार ने घोषणा की है कि उत्तर प्रदेश के अंदर पैंसठ हज़ार किलोमीटर सड़कें गड्ढा मुक्त की जाएँगी, परंतु कासगंज और एटा की सड़कों की स्थिति देखें तो सड़कें अभी भी गड्ढा मुक्त नहीं हुई हैं और भरगैन से दरियावगंज जाने वाली सड़क सरकार के गड्ढा मुक्त अभियान की पोल खोलती हुई नजर आ रही। इस सड़क पर बड़े बड़े गड्ढे बन गए हैं। यात्रियों को इस सड़क पर सफर करने में काफी कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है। पिछले आठ सालों से इस सड़क की मरम्मत नहीं हुई। कई बार हम इस सड़क की मरम्मत को लेकर प्रदर्शन कर चुके हैं, लेकिन पीडब्ल्यूडी विभाग ने अभी तक इस तरफ ध्यान नहीं दिया। हम सरकार से ये मांग करते हैं कि गड्ढा मुक्त अभियान की डेडलाइन 15 नवंबर नजदीक आ रही है और अभी तक इस सड़क को नहीं बनाया गया है। गड्ढा मुक्ति अभियान के तहत इस सड़क को बनाया जाना चाहिए।
सरकार गड्ढा मुक्ति मुक्ति अभियान चला रही है पंद्रह नवंबर तक। अभी तक ये रोड जो भरगैन से दरियागंज जाती है, पाँच किलोमीटर की रोड है, अभी तक ये गड्ढा मुक्त नहीं हुई है। पहले भी हमने यहाँ प्रदर्शन किए थे, धान लगाए थे और प्रशासन का ध्यान आकर्षित किया था। कई महीने बीत गए लेकिन अभी तक जो है प्रशासन ने ध्यान नहीं दिया। इसलिए जो हमारे भारत में कहावत है कि भैंस के आगे बीन बजाना, पीडब्ल्यूडी विभाग जो है वो भैंस एक तरह से बन चुका है। भैंस रूपी पीडब्ल्यूडी विभाग के आगे आज हमने बीन बजाया है और जूं तक नहीं रेंग रही है।
पाँच दिन रह गए हैं गड्ढा मुक्ति अभियान के, कब ये सड़क जो है गड्ढा मुक्त होगी? तो हमारी कासगंज प्रशासन से, शासन से, माननीय योगी जी से यही दरखास्त है, यही प्रार्थना है कि इस सड़क को जल्द से जल्द जो है गड्ढा मुक्त किया जाए।
यही सड़क है और भी कुछ सड़कें हैं पटियाली क्षेत्र में।
अब बहुत सारी सड़कें हैं, लेकिन मैं समझता हूं कि भरगंज से जो दरियागंज सड़क जा रही है बहुत जर्जर है। आठ साल से इसकी मरम्मत नहीं हुई है। जब मेडिकल इमरजेंसी हो जाती है, पुलिस इमरजेंसी हो जाती है या कोई और इमरजेंसी हो जाती है तो लोगों को बहुत दिक्कत का सामना करना पड़ता है। तो हम समझते हैं कि ये सड़क जल्द से जल्द बननी चाहिए, क्योंकि भरगन ही नहीं, आसपास के गाँव भी जो है इससे प्रभावित हैं और लोगों को काफ़ी परेशानी होती है।
कासगंज से जुम्मन कुरैशी की रिपोर्ट।